हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है आपको 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक, क्योंकि यहां पर आप लोगों को एकदम पढ़ाया जाता है फ्री, ना ही लिया जाता है आपसे कोई कॉस्ट। और यहां पर आप लोगों को मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिसकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस को। और साथ ही साथ आप लोग हमारे ई बुक्स और E-Notes को अवेल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। सर आज के इस लेक्चर में हम लोगों को क्या पढ़ना रहेगा? सर आज के इस लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना रहेगा class 9th का मैथमेटिक्स का number system chapter number 1। उसके ऊपर हम लोग देखेंगे कुछ ऑपरेशंस। किस पर सर? सर real number पर। अच्छा सर ये real number क्या होते हैं? सर real number के बारे में एक बार फिर से बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन उससे भी पहले सर ये बताएंगे कि number system में हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ चुके हैं अभी तक, क्योंकि अभी हमारे लिए नया टॉपिक है। इससे पहले हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.1, 1.2, 1.3 सब कुछ कवर अप कर लिया, कर लिया सर। सर number system के बारे में आप बताइए मत। मैंने बोला क्यों? बोले सर सब पता है हमें number system के बारे में। सर नेचुरल नंबर मालूम चल गया, होल नंबर मालूम चल गया, इंटीजर मालूम चल गया, और तो सर जो चीजें हम जानते नहीं थे वो सब भी आपने बताया। मैंने बोला क्या? बोले सर प्राइम नंबर के बारे में हम लोगों ने बचपन में पढ़ा था, भूल गए थे सर, तो वो भी आपने रिवाइज करवा दिया। मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं है। प्राइम नंबर के बाद सर आपने रैशनल नंबर बताया, सर इररेशनल नंबर बताया, सर दो रैशनल नंबर के बीच में हम लोग एक रैशनल नंबर कैसे फाइंड करते हैं वो आपने सिखाया। सर दो रैशनल नंबर के बीच में हम लोग बहुत सारे रैशनल नंबर कैसे फाइंड करते हैं वो आपने सिखाया। सर दो इररेशनल नंबर के बीच में हम लोग इररेशनल नंबर कैसे फाइंड करते हैं वो आपने सिखाया। सर नंबर लाइन पे इररेशनल नंबर कैसे रिप्रेजेंट करते हैं वो आपने सिखाया। मतलब सर बहुत सारी चीजें आपने हमें सिखाई। साथ ही साथ सर आपने हमें डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में भी बताया कि सर किसका डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होता है। और सर हमें अब पूरी बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजें मालूम चल गई हैं। देखिए सर हम आपको सिखाते हैं। मैंने बोला ठीक है मुझे सिखा रहे हो, ठीक है सिखाओ। बोले सर सिखा नहीं रहे, मतलब हम बता रहे हैं आपको कि सर देखिए real number पार्ट था, सर real number में एक पार्ट जा रहा था रैशनल, दूसरा पार्ट जा रहा था सर इररेशनल। तो सर जो रैशनल वाला पार्ट था ना सर उसका डेसिमल एक्सपेंशन हमेशा टर्मिनेटिंग होगा। मैंने बोला टर्मिनेटिंग होगा कि नॉन टर्मिनेटिंग होगा? बोले सर रुक जाइए आप, आप बस शांति से खड़े रहिए और सर सुनिए कि हम क्या बोल रहे हैं। मैंने बोला ठीक है बताइए। बोले सर जो रैशनल नंबर वाला पार्ट है ना उसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग जाता है और साथ ही साथ सर नॉन टर्मिनेटिंग में रिपीटिंग जाता है। मैंने बोला हाँ ये बहुत बढ़िया बताया। बोले सर और जो इररेशनल नंबर है ना उसका डेसिमल एक्सपेंशन नॉन टर्मिनेटिंग में नॉन रिपीटिंग जाता है। बोले सर कोई एग्जांपल दूं क्या? मैंने बोला बिल्कुल दो। बोले सर अगर हम लोग बात करें ना रैशनल नंबर की, तो सर रैशनल नंबर में अगर मैं एक एग्जांपल की बात करूं तो किशोर सर आपने हमें सिखाया है जैसे फाइव बाय फोर्टीन मान लीजिए, तो सर फोर्टीन में क्या यहां पर टू और फाइव फैक्टर्स आएंगे? फोर्टीन में टू या फाइव फैक्टर आएंगे? तो मैंने बोला हाँ आएंगे, यहां पर टू एक फैक्टर आएगा। अगर सर टू एक फैक्टर आएगा ना तो किशोर सर ने हमें एक चीज सिखाई है। मैंने बोला क्या? बोले सर यहां पर अगर टू आ गया ना, मतलब सर इसका डेसिमल एक्सपेंशन आप फाइंड ही मत करिए और सीधा लिख दीजिए टर्मिनेटिंग है ये। मैंने बोला बहुत शानदार यार। बोले सर एक और एग्जांपल दूं? मैंने बोला दो। सर थ्री अपॉन इलेवन, सर क्या यहां पर डेसिमल एक्सपेंशन कैसा जाएगा आप बता सकते हो? टर्मिनेटिंग जाएगा या फिर नॉन टर्मिनेटिंग जाएगा? मैंने बोला यार मैं तो नहीं बता सकता। बोले सर हमें किशोर सर ने सिखाया है यहां पर अगर इलेवन है ना तो टू या फाइव का मल्टीपल नहीं है सर ये इलेवन, ये इलेवन अगर टू और फाइव का मल्टीपल नहीं है मतलब सर इसका डेसिमल एक्सपेंशन जाएगा नॉन टर्मिनेटिंग। और सर एक बात बताएं? मैंने बोला हाँ बताओ। बोले सर नॉन टर्मिनेटिंग में मालूम है कैसा जाएगा? सर नॉन टर्मिनेटिंग में जाएगा ये रिपीटिंग वाला। मैंने बोला नॉन रिपीटिंग नहीं? बोले सर रिपीटिंग ही जाएगा और आप इसका दूसरा नाम बोल सकते हैं रिकरिंग। तो फिर मैंने बोला कि sir non terminating non repeating किस में जाता है? वो बोले सर वो एक अलग केस है, वो केस है इरेशनल नंबर्स का। इरेशनल नंबर में जैसे मान लो आपके पास रूट टू है तो इसकी वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन फोर और ये आगे तक चलती जाती है। और जैसे अगर बात करें तो root three one point seven three two और ये आगे तक चलती जाती है। ऐसे ही कई सारे एग्जाम्पल हैं, जैसे पाई जिसकी वैल्यू होती है three point one four one five nine two और ये आगे तक चलती जाती है। तो ये सारे इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल हैं और अगर ये इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल है तो फिर ये क्या दे देंगे अपने को? अगर ये सारे इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल हैं तो ये हम लोगों को दे देंगे नॉन टर्मिनेटिंग में नॉन रिपीटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। मैंने बोला बहुत बढ़िया यार, तुम लोगों को तो बहुत सारी चीजें मालूम है, वेरी गुड स्टूडेंट्स, है ना, खुद के लिए भी तालियां बजा लो वहां पर। बोले सर ठीक है, इतना सिस्टम तो हमें बहुत अच्छे से मालूम है, लेकिन सर अब ये जो ऑपरेशन की बात हो रही है, मतलब सर हमें क्या बायोलॉजी पढ़ना पड़ेगा real numbers के बारे में? सर ऑपरेशन की बात हो रही है। मैंने बोला ये वो वाले ऑपरेशंस नहीं है, ये ऑपरेशन है प्लस माइनस इंटू डिवाइड वाले, वो ऑपरेशंस हैं जो कि रियल नंबर पे देखे जाते हैं। अच्छा मतलब यहाँ पर कुछ ना कुछ हो रहा होगा प्लस माइनस इंटू डिवाइड से रिलेटेड। मैंने बोला हाँ, प्लस माइनस इंटू डिवाइड से रिलेटेड कुछ हो रहा होगा। ऑपरेशन वो वाला ऑपरेशन नहीं है, ये बायोलॉजी में नहीं जाना अपने को, अपन मैथ्स पढ़ने बैठे हैं, ये लिखा हुआ है ना मैथ्स, हाँ तो मैथ्स पढ़ रहे हैं अपन, ठीक है। सर real number की बात चल रही है, सर real number का मतलब? मैंने बोला अरे यार बताओ, अगर आप लोगों को रैशनल का डेसिमल एक्सपेंशन मालूम है, इररेशनल का डेसिमल एक्सपेंशन मालूम है, तो आप लोगों को real number का मतलब नहीं मालूम है? सर मालूम है, हम तो मजाक कर रहे थे आपसे। मैंने बोला अरे यार ऐसा मजाक मत करो यार, बताओ फिर real number का मतलब क्या है? बोले सर real number का मतलब है कॉम्बिनेशन ऑफ रैशनल नंबर और इररेशनल नंबर। मैंने बोला बहुत बढ़िया यार, ये भी आप लोगों को मालूम है, तो इसके लिए भी तालियां बजा लो। मतलब जो ऑपरेशन अब यूज होगा वो रैशनल नंबर और इररेशनल नंबर के लिए यूज होगा, जरूरी है? ऐसा जरूरी भी नहीं है, हो सकता है वो रैशनल नंबर के लिए हो, हो सकता है सिर्फ इररेशनल नंबर के लिए हो, दोनों के लिए हो सकता है, ठीक है। चलो अब हम लोग समझते हैं कि हमें पढ़ना क्या है, लेकिन पढ़ने से भी पहले operation on real number, अभी हम लोग छोटा सा एक रिकैप ले लेते हैं सब चीजों का जो भी हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा, ठीक है। पहली चीज क्या है, ये चलेगा तो पूरा operation on real number, लेकिन एक एक चीज को थोड़ी गहराई से समझना बच्चों, एक एक चीज को यहां पर थोड़ी गहराई से समझना। पहली चीज क्या है, there are infinitely many irrational numbers। काफी ज्यादा, काफी ज्यादा, जैसे नेचुरल नंबर का कोई एंड नहीं होता, जैसे दो रैशनल नंबर के बीच में आप कई सारे रैशनल नंबर फाइंड कर सकते हो, वैसे ही इनफाइनाइटली मेनी इररेशनल नंबर होते हैं। मैं तो कहता हूं कि रूट टू और रूट थ्री के बीच में ही आप लोग बहुत सारे नंबर्स निकाल सकते हो जो इररेशनल होंगे, कई सारे निकाल सकते हो, कई सारे, है ना। सर निकाल के दिखाइए, मैंने बोला इधर आइए, देखो रूट टू की वैल्यू ले लूं 1.414, रूट थ्री की वैल्यू ले लूं 1.732, इसके बीच में देखना है ना इररेशनल नंबर बहुत सारे, 1.4 है, 1.7 है, 1.4 और 1.7 के बीच में मैं ले रहा हूं 1.42867396 0 6 1 6 2 6 3, आगे तक चला दो। अरे ये तो नंबर में थोड़ा सा चेंज कर दोगे और आगे तक चला दो, और नंबर में थोड़ा बहुत चेंज करो और आगे तक चलाओ।
सर ऐसे तो कितने हैं, ये तो 1.4 की सीरीज ही चल रही है अभी। सर एक काम करते हैं ना, 1.5 पे आते हैं। मैंने बोला 1.57, 62, 65, 38, 55, 48, 69, कुछ भी जो मन में आए वो लिखते जाओ, वो लिखते जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। 1.68970, 971, 972, आगे तक चलाओ। सर अब तो मैं थक जाऊंगा। बोला क्यों? क्योंकि सर ये देखो ना, इतने सारे नंबर आप लिख रहे हो, तो सर इसमें अगर थोड़ा बहुत ही चेंज करो, जैसे यहाँ 3 के जगह 2 कर दो, तो सर ये तो एक नया नंबर बन गया। सर 3 की जगह 2 करा, सर 6 की जगह आप 5 कर दो, सर 7 कर दो, सर ऐसे तो कितने सारे नंबर बन जाएंगे सर, ढेरों सारे नंबर है। तो सर ये तो आपने सिर्फ रूट टू और रूट थ्री के बीच में बताए हैं, मतलब सर दो इरेशनल नंबर के बीच में ढेरों सारे इरेशनल नंबर हैं, तो सर ऐसे तो काफी ज्यादा इरेशनल नंबर है। दो इरेशनल नंबर के बीच में अगर ढेरों सारे नंबर आ रहे हैं, ढेरों सारे, ये तो तीन ही लिखे मैंने, पर ढेरों सारे आ सकते हैं, तो आप खुद सोचो कि एक इरेशनल नंबर खुद ही ढेरों सारा आपको क्या दे देता है, इनफाइनाइट वैल्यूज दे देता है। There are infinite many irrational numbers are found, ठीक है। मतलब समझ रहे हो बात को कि there are infinitely many irrational numbers आपको मिलते हैं बच्चों। क्लियर हो गया? अब square root of all positive integers, ध्यान से समझना, स्क्वायर रूट करना है अपने को सारे पॉजिटिव इंटीजर्स का which are not perfect squares, which are not perfect squares, जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होने चाहिए उनको हम लोग इरेशनल नंबर बोलते हैं। फिर से समझना, स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा सारे पॉजिटिव इंटीजर्स का which are not perfect square, जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है उनको हम लोग इरेशनल नंबर बोलते हैं। सर कैसे? यहां पर समझो ये वाला पॉइंट, देखो square root of all positive integers which are not perfect square. अब परफेक्ट स्क्वायर कौन होगा? जैसे मान लो वन का स्क्वायर वन है और वन का रूट कितना, वन है, ठीक है। टू का स्क्वायर फोर है और स्क्वायर रूट ऑफ फोर टू है। तो ये जो नंबर है ना फोर, ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। क्यों? क्योंकि ये टू का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहां पर रूट ऑफ फोर हम लोग नहीं ले सकते, हाँ, लेकिन वन और फोर के बीच में टू ले सकते हैं, रूट टू। तो रूट टू क्या है? नॉट परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और ये एक इरेशनल नंबर भी होगा, ये एक इरेशनल नंबर भी होगा। क्लियर हो रहा है सर? ऐसे ही रूट थ्री भी, रूट थ्री भी क्या होगा, एक इरेशनल नंबर होगा। ठीक है सर। सर और बातें बताइए, तो मैंने बोला और देखिए थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन और रूट ऑफ नाइन हो जाएगा हमारे पास कितना, थ्री। तो फोर और नाइन के बीच में कौन कौन आ रहा है सर, रूट फाइव आ रहा है। तो मैंने बोला आंखें बंद करके क्या बोल देना कि वो एक इरेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि यहां पर ये जो फाइव है ना, ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। ठीक है सर। सर रूट ऑफ सिक्स, मैंने बोला रूट ऑफ सिक्स भी इरेशनल नंबर बोल देना, है ना। सर रूट ऑफ सेवन, मैंने बोला रूट ऑफ सेवन भी इरेशनल नंबर बोल देना। मैंने बोला रूट ऑफ एट, वो बोले इरेशनल नंबर बोल देना। सर एक सेकेंड, सर रूट ऑफ एट के बारे में थोड़ा कुछ बताइए। मैंने बोला ठीक है, क्या बताऊं उसके बारे में। मैं सर रूट ऑफ एट को हम लोग सर जब इसके प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे तो सर वो तो आएगा तीन बार टू। मैंने बोला तीन बार टू, बोले हाँ सर तीन बार टू। बोले सर ये देखो sir two into two into two, sir ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए सर ये टू सर बाहर आ जाएगा तो अंदर बचेगा रूट टू, और सर ये रूट टू तो हमारे पास एक इरेशनल नंबर होता है। और सर जब भी कोई एक इरेशनल नंबर जब एक रैशनल नंबर से मल्टीप्लाई होता है तो सर रिजल्ट में तो हमेशा एक इरेशनल नंबर ही मिलता है। तो डायरेक्टली मैंने उसको एक इरेशनल नंबर लिख के गलती करी क्या? बोले नहीं सर आपने बिल्कुल सही करा, क्योंकि जब आप रूट एट को two into two into two लिखोगे, टू बाहर निकालोगे रूट टू अंदर आ जाएगा। रूट टू एक इरेशनल नंबर है और टू आपका एक रैशनल नंबर है। जब एक इरेशनल नंबर जब एक रैशनल नंबर जब एक इरेशनल नंबर के साथ मल्टीप्लाई होता है तो आपको एक इरेशनल नंबर ही मिलता है। ठीक है सर, ये बात समझ में आ गई। सर रूट ऑफ नाइन नहीं लेंगे? मैंने बोला हाँ नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि सर रूट ऑफ नाइन तो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, वो सर थ्री का स्क्वायर होता है। ठीक है, बातें समझ में आ रही है। तो ये सारे आपके क्या है, एक इरेशनल नंबर है, ये बात समझ में आई। तो ये बात आपको समझ में आ गई? बोले हाँ। ये बात समझ में आ गई? बोले हाँ। सर ऐसे तो मैं आगे बहुत सारे निकाल लूंगा, और सर देखो मैं आपको एक निकाल के दिखाता हूँ। बोले हाँ यार थैंक यू, आप निकाल के बताओ। बोले सर देखना सर फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और सर रूट ऑफ सिक्सटीन फोर होता है। तो मैंने बोला कि इससे मैं क्या समझूं? बोले सर अब देखो सर रूट नाइन और रूट सिक्सटीन के बीच में कौन कौन आ रहा है? मैंने बोला रूट टेन आ रहा है। हाँ तो सर डायरेक्टली आप बस आंखें बंद करिए और लिख दीजिए रूट टेन एक इरेशनल नंबर है। मैंने बोला वाह यार बहुत शानदार। और बोले सर आंखें अभी बंद ही रखिएगा, सर रूट टेन हो गया आपका।
रूट टेन हो गया। अब sir root eleven, root eleven भी एक इरेशनल नंबर है सर, रूट ट्वेल्व भी एक इरेशनल नंबर है सर, रूट थर्टीन भी एक इरेशनल नंबर है सर, रूट फोर्टीन भी एक इरेशनल नंबर है सर, रूट फिफ्टीन भी एक इरेशनल नंबर है, लेकिन सर रूट सिक्सटीन एक रैशनल नंबर है। मैंने बोला क्यों? बोले सर क्योंकि रूट सिक्सटीन का एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है सर सिक्सटीन, जो, जो किसका होता है सर, फोर का होता है, तो सर सिक्सटीन नहीं ले सकते अपन। हाँ हालांकि सर एक काम और कर सकते हो आप, यहाँ पे सर फाइव का स्क्वायर निकालोगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा, और सर रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव जब आप फाइंड करोगे तो सर फाइव आएगा। एक बात और सर, सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव के बीच में आप यहाँ पर क्या देख पा रहे हो कि सर रूट सेवनटीन है, रूट एटीन है, रूट नाइनटीन है, रूट ट्वेंटी है, रूट ट्वेंटी वन है, root twenty two, root twenty three, root twenty four, they all are irrational number, they all are irrational number. तो समझ रहे हो बात को कि स्क्वायर रूट जो सारे पॉजिटिव इंटीजर है which are not perfect square are irrational number. बात सही है क्या? बिल्कुल सही है, लेकिन ये लोग नहीं होंगे, ये लोग नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये सारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स हैं। ये सारे अगर परफेक्ट स्क्वायर नंबर है तो ये लोग आपके क्या नहीं होंगे, इरेशनल नंबर नहीं होंगे। अगर ये लोग इरेशनल नंबर नहीं होंगे तो ये लोग कौन होंगे सर? रैशनल होंगे। मैंने बोला क्यों? क्योंकि सर देखो रूट ऑफ फोर को टू लिख सकते हो, two is in the form of P by Q, two के नीचे वन है, पी बाई क्यू के फॉर्म में आ गया, मतलब वो एक रैशनल है। ठीक है sir, root of nine is three, three के नीचे वन लिख सकते हो which is in the form of P by Q, मतलब ये एक रैशनल है। Sir root of sixteen is four, four के नीचे वन लिख सकते हो, मतलब ये एक रैशनल है। Sir root of twenty five is five, five के नीचे वन लिख सकते हो, विच इज इरेशनल या रैशनल, आप लोग कमेंट में बताइए। ठीक है सर, बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सर ये बात तो हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई। अब सर, सर यहां पर बोल रहा है cube roots of all integers which are not perfect cubes are irrational number. Sir जो बात यहां पर किसके लिए बोली थी उसने, क्यूब रूट के लिए बोली थी, वही वो क्यूब रूट के लिए बोल रहा है। अरे सर क्यूब रूट के लिए बोली थी, क्यूब रूट के लिए बोल रहा है, नहीं समझ में आया। मैंने बोला जो बात यहां स्क्वायर रूट के लिए बोली थी, जो बात यहां स्क्वायर रूट के लिए बोली थी, वही बात यहां पर क्यूब रूट के लिए बोल रहा है, है ना। बात में कोई फर्क नहीं है, बस स्क्वायर और क्यूब का फर्क है, बस स्क्वायर और क्यूब का फर्क है। ठीक है सर। सर अब समझते हैं बात को कि ये बोलना क्या चाह रहा है। देखो वन का क्यूब अगर अपन लोग फाइंड करें तो वो आएगा वन, और cube root of one is one. Sir two के स्क्वायर की बात करेंगे तो टू टू ज़ा फोर टू ज़ा eight and cube root of eight is two.
सर थ्री का क्यूब की क्यूब क्यूब की बात करेंगे तो वो 27 है and cube root of 27 is 3। Sir four के क्यूब की अगर अपन लोग बात करेंगे 64 and cube root of 64 is 4। Simple है सर, सर बहुत ज्यादा सिंपल है। अब सर क्या बोल रहा है वो समझते हैं। Cube root all positive integer which are not perfect cube are irrational number, which are not perfect cube, which are not perfect cube. One और एट के बीच में, वन और एट के बीच में कौन कौन से परफेक्ट क्यूब आए? वन और एट के बीच में कौन कौन से परफेक्ट क्यूब आए? सर कोई भी नहीं आया, कोई भी नहीं आया सर। तो cube root of two, cube root of two एक इरेशनल नंबर होगा कि नहीं होगा? होगा sir. Sir cube root of three sir एक इरेशनल नंबर है। सर क्यूब रूट ऑफ फोर एक इरेशनल नंबर है। अच्छा अगर यही इस क्यूब रूट की जगह मैं स्क्वायर रूट लगा दूं तो क्या ये एक इरेशनल होगा? आप लोग कमेंट में बताना। Sir cube root of five एक इरेशनल नंबर है। सर क्यूब रूट ऑफ सिक्स एक इरेशनल नंबर है। क्यूब रूट ऑफ सेवन एक इरेशनल नंबर है। क्यूब रूट ऑफ एट एक इरेशनल नंबर नहीं है क्योंकि वो एक परफेक्ट क्यूब होता है टू का। Sir cube root of nine sir एक इरेशनल नंबर है क्योंकि वो परफेक्ट क्यूब नहीं है। लेकिन अगर मैं उसी की जगह पे स्क्वायर रूट लगा दूं, स्क्वायर रूट ऑफ नाइन होता है सर मेरे पास थ्री, मतलब सर यहां पर एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। मतलब स्क्वायर रूट के केस में जो नाइन है वो आपका एक रैशनल नंबर होगा, लेकिन क्यूब रूट के केस में जो आपका रूट, क्यूब रूट ऑफ नाइन है वो आपका एक इरेशनल नंबर होगा। ठीक है सर। सर ऐसे ही ढेरों सारे हम नंबर निकाल लेंगे। सर एक लाइन को समझाने के लिए आपने सर लगभग लगभग दस मिनट ले लिए। मैंने बोला यार कोई दिक्कत नहीं है, कंसेप्ट की क्लियरिटी मिलनी चाहिए, टाइम को मत देखो। एक लाइन को समझाने में दस मिनट लगाए, दूसरी लाइन को समझाने में दस मिनट लगाए, तीसरी लाइन को समझाने में दस मिनट लगाए। लेकिन अब दस मिनट देना जरूरी समझते हो या फिर पूरा साल देना जरूरी समझते हो? बोले सर दस मिनट भी नहीं हुए आपको, तो आपको एक लाइन में कौन से दस मिनट हो गए सर? नहीं हुए। लेकिन सर कंसेप्ट की क्लियरिटी तो मिली ना कि कौन इरेशनल होगा कौन रैशनल होगा। ठीक है sir, thank you so much sir, आप हमें बहुत अच्छे तरीके से एक एक छोटी लाइन को भी समझाते हैं, मतलब सर मजा आ जाता है। मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं, यही तो मेरा काम है कि आप लोगों को बढ़िया तरीके से समझाना।
अब आओ और बात करते हैं। In fact there are many more numbers which are irrational numbers. ये तो बात मानोगे आप लोग कि भैया इनके, इन नंबरों के अलावा भी बहुत सारे, ढेरों सारे इरेशनल नंबर होते हैं। In fact there are many more number which are irrational number. हाँ सर, एक एग्जांपल ही समझो आप बात को। 5.50, 500, 5000, 50000, चलाओ सर आगे तक, आगे तक चलाओ सर। ये एक अपन ने पैटर्न कैसा बनाया सर? सर नॉन टर्मिनेटिंग में नॉन रिपीटिंग है ये सर। रिपीट वैसे 5500, 5000, 5 कितना 50,000, फिर 5 लाख, और सर ऐसे ही बढ़ता जाएगा ये तो। मैंने बोला कोई जरूरी नहीं है, आप यहां 1 लगा दो, 2 लगा दो, 3 लगा दो, तो इसी के बीच में, अरे मैं तो इसी नंबर को चेंज कर करके इतने सारे इरेशनल नंबर बना सकता हूं, इतने सारे इरेशनल नंबर, नंबर बना सकता हूं कि मैं क्या बताऊं, बहुत सारे इरेशनल नंबर बना सकता हूं। ठीक है सर, तो ये बात भी समझ में आ गई कि ऐसा नहीं समझना कि बहुत कम ही अपने इरेशनल नंबर होते हैं और बहुत ज्यादा अपने रैशनल नंबर होते हैं। नहीं, रैशनल नंबर भी बहुत ज्यादा है, इरेशनल नंबर भी बहुत ज्यादा है, है ना। समझ रहे हो बात को? समझ गए सर। अब सर ये क्या है सर? रैशनल और इरेशनल नंबर अगर आपके कंबाइन होते हैं तो वो real number बनाते हैं। ठीक है, वही चीज तो मैं बता चुका हूं आपको कि अगर हम लोग बात करेंगे real numbers की, मतलब कि हम लोग बात करेंगे रैशनल पार्ट की और हम लोग बात करेंगे इरेशनल पार्ट की। मतलब सर रैशनल वाला जो पार्ट है और सर इरेशनल नंबर वाला जो पार्ट है, सर ये दोनों कंबाइन होके क्या real number बनाते हैं? मैंने बोला हाँ, ये real number बनाते हैं। और real number और कॉम्प्लेक्स नंबर मिलके बहुत सारे नंबर्स बनाते हैं। ठीक है, समझ गए, ये दो बात समझ गए क्या? तो रैशनल वाला पार्ट और इरेशनल वाला पार्ट कंबाइन होके एक real number बनाता है। ठीक है सर। सर real number में अगर मान लीजिए, मान लीजिए सर फोर बाय सेवन अगर मैं बोल रहा हूं, सर फोर बाय सेवन तो रैशनल नंबर है, तो क्या सर वो real number भी है? मैंने बोला हाँ है, वो real number भी है। All rational number are real number. ठीक है सर, समझ गया। सर अगर मैं बोलूं रूट टू, जिसकी वैल्यू होती है सर 1.414 और ये आगे तक चलती जाती है, जिसका डेसिमल एक्सपेंशन ही नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होता है, तो क्या सर वो मेरा एक real number होगा? मैंने बोला होगा। बोले सर इरेशनल तो होगा, वो मुझे मालूम है क्योंकि वो इरेशनल की बात है। My all irrational number are real number. ठीक है, सर आपके सारे real number रैशनल नंबर होते हैं? सर सारे real number रैशनल नंबर होते हैं? मैंने बोला नहीं, सारे real number में आपके इरेशनल भी तो आते हैं, तो जो इरेशनल होंगे वो रैशनल कैसे होंगे? समझ रहे हो बात को? हम्म, सारे real number not need to be rational but all rational number are need to be rational. ठीक है, मतलब सारे रैशनल नंबर आपके क्या होंगे भैया? सारे रैशनल नंबर आपके real number होंगे, सारे इरेशनल नंबर आपके real number होंगे, पर सारे real number जरूरी नहीं है कि आपके रैशनल हो, सारे real number जरूरी नहीं है कि आपके इरेशनल हो। समझ रहे हो बात को? पक्का ना? ठीक है, तो सर ये बात भी हमें समझ में आ गई। The sir the set of real number is denoted by R. मतलब सर ये जो real number होगा ना सर, हम लोग इसको आर से लिखेंगे। ठीक है, कमेंट सेक्शन में बताइए कि रैशनल और इरेशनल को हम लोग कैसे लिखते हैं। ठीक है, ऑल दी नंबर्स, आर का मतलब है real, can be represented on the number line. ठीक है, ऑल दी नंबर में आपका क्या बोल रहा है यहां पर, real number can be represented on the number line. सारी real number को अपन लोग नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अभी तो आपके पास वो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग वाले हैं, तो उनको भी आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते हो। अगर आपके पास नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होते तो उसको भी आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते थे। अभी आप लोगों का एक टॉपिक डिलीटेड हो चुका है जिसका नाम है सक्सेसिव मैग्निफिकेशन, तो उसमें तो आप लोग पॉइंट के भी नंबर को बीच बीच में डाल के और पता नहीं कैसे करके अपन नंबर लाइन पे उसको रिप्रेजेंट कर देते थे। ठीक है, so we call the numbers as real number line. एक real number लाइन होती है, एक real number लाइन में सारे ही real number को आप लोग क्या कर सकते हो, बना सकते हो, रिप्रेजेंट कर सकते हो। समझ गए? एक real number लाइन में आप लोग सारे ही नंबर्स को, मतलब सारे बोले तो रैशनल हो, चाहे इरेशनल हो, चाहे नेचुरल हो, चाहे होल हो, चाहे इंटीजर हो, सब कुछ आप लोग उस नंबर लाइन पे बता सकते हो। समझ गए बात को? पक्का? एक बार जल्दी से नोट करोगे क्या? नोट कर लो एक बार जल्दी से। ठीक है, तो इतना बढ़िया तरीके से समझ गए ना। अब इतना बढ़िया तरीके से समझने के बाद हम लोगों ने ये सारे पॉइंट समझ लिए, समझ लिए सर। चलिए सर अब आगे बढ़ते हैं और सर आगे कुछ बात करते हैं। Sir operation on real number से पहले एक ये सिस्टम बता देंगे क्या सर? ये सिस्टम क्या है सर? ये सिस्टम बताने की जरूरत नहीं है, हम उलझ जाएंगे। मैंने बोला फिर भी देख लो एक बार। ये सारे आपके नेचुरल नंबर है, ये वाले नेचुरल नंबर ये कौन से डब्बे के अंदर रखे हुए हैं? होल नंबर वाले डब्बे के अंदर रखे हुए हैं। और ये होल नंबर वाला डब्बा एक इंटीजर वाले डब्बे के अंदर रखा हुआ है, और ये इंटीजर वाला डब्बा ये रैशनल नंबर वाले डब्बे के अंदर रखा हुआ है, और ये रैशनल नंबर वाला डब्बा real number के डब्बे में रखा हुआ है। साथ ही साथ एक छोटा सा पार्ट भी रखा हुआ है जो कि है इरेशनल नंबर। तो इन चारों डब्बों में, इन चारों डब्बों में से अलग किया गया है इरेशनल नंबर को। दोस्ती अच्छी नहीं है, लेकिन इन चारों में दोस्ती बहुत अच्छी है, है ना। लेकिन फिर भी रियल ने क्या बोला भैया कि मैं रैशनल को भी संभालूंगा, मैं इरेशनल को भी संभालूंगा। समझ रहे हो बात को? मैं रैशनल को भी संभालूंगा, मैं इरेशनल को भी संभालूंगा। ये मम्मी है, माँ real number की, है ना। अब मम्मी के दो बेटे हैं भैया, कौन कौन? रैशनल और इरेशनल। रैशनल इरेशनल से अलग रहता है। अब रैशनल के कुछ दोस्त हैं, रैशनल के दोस्त हैं integer, whole number, natural number. अब, अब बात यहां पर ध्यान से समझना, क्या मेरे सारे नेचुरल नंबर होल नंबर होते हैं? हाँ होते हैं। सारे नेचुरल नंबर होल नंबर इसलिए होते हैं क्योंकि नेचुरल नंबर वाला छोटा डब्बा ये होल नंबर वाले बड़े डब्बे के अंदर आता है। ठीक है सर। क्या मेरे सारे होल नंबर इंटीजर होते हैं? हाँ सर होते हैं, क्योंकि इस बड़ा वाला होल नंबर वाला डब्बा ये और बड़े वाले डब्बे इंटीजर के अंदर आ रहा है। ठीक है सर। सर ये इंटीजर वाला डब्बा मेरा रैशनल नंबर वाले डब्बे के अंदर आ रहा है, तो मैं ये बोल सकता हूं कि मेरे every integer is an rational number. Sir clear हो गया सर। मेरे सारे नेचुरल नंबर होल नंबर होते हैं, मेरे सारे होल नंबर इंटीजर होते हैं, मेरे सारे इंटीजर रैशनल नंबर होते हैं, मेरे सारे रैशनल नंबर real number होते हैं। अब उसका उल्टा समझते हैं। क्या मेरे सारे नेचुरल नंबर इंटीजर होते हैं? मेरे सारे नेचुरल नंबर इंटीजर होते हैं, क्योंकि नेचुरल नंबर वाला डब्बा छोटा है, इंटीजर वाला डब्बा बड़ा है, तो उस हिसाब से मेरे सारे नेचुरल नंबर इंटीजर हुए। सही है। क्या मेरे सारे नेचुरल नंबर रैशनल नंबर हुए? मेरे सारे नेचुरल नंबर रैशनल नंबर हुए? बिल्कुल हुए, क्योंकि नेचुरल नंबर वाला डब्बा छोटा है, रैशनल नंबर वाला डब्बा बड़ा है, तो रैशनल नंबर वाले बड़े डब्बे के अंदर ये नेचुरल नंबर वाला छोटा डब्बा है। सिंपल सी बात है। तो सारे नेचुरल नंबर रैशनल नंबर हुए, है ना। क्या मेरे सारे इंटीजर्स मेरे नेचुरल नंबर हुए? नहीं, ये थोड़ा गड़बड़ हो गया। क्या मेरे सारे इंटीजर मेरे नेचुरल नंबर हुए? नहीं। रीजन, क्योंकि इंटीजर वाला डब्बा तो बहुत बड़ा है और नेचुरल नंबर वाला डब्बा छोटा है। ये बड़ा वाला डब्बा इस छोटे डब्बे के अंदर कहां से आ जाएगा?
ये बड़ा वाला डब्बा इस छोटे डब्बे के अंदर कहां से आ जाएगा? नहीं आ पाएगा। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ऐसे समझना, एक इंटीजर जीरो भी होता है लेकिन वो नेचुरल नंबर में नहीं आता। एक इंटीजर नेगेटिव नंबर्स भी होते हैं लेकिन वो नेचुरल में नहीं आते। तो उस हिसाब से मेरे सारे इंटीजर मेरे नेचुरल नंबर नहीं हुए, तो मेरे सारे इंटीजर नेचुरल नंबर नहीं हुए। ये बात आ गई समझ में, आ गई। क्या मेरे सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं? क्या मेरे सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं? क्या ये बड़ा वाला होल नंबर वाला डब्बा नेचुरल नंबर वाले छोटे डब्बे के अंदर आ जाएगा? नहीं आएगा, क्योंकि सर होल नंबर कहां से आएगा? सर जीरो एक होल नंबर होता है, वो नेचुरल नंबर में मिलता ही नहीं है, नहीं मिलता ना, इसलिए। क्या मेरे सारे रैशनल नंबर मेरे होल नंबर होते हैं? क्या मेरे सारे रैशनल नंबर होल नंबर होते हैं? नहीं होते, क्योंकि सारे रैशनल नंबर में तो फ्रैक्शनल नंबर भी आ जाते हैं, पॉइंट वाले भी आ जाते हैं, है ना। जो अपन बोलते हैं ना टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन बता रहा है, तो वो होल नंबर कहां शो करता है? नहीं करता ना। समझ गए? एक बार और देखो जल्दी से, जल्दी से देख लिया। अच्छा सर, अब यहां पर तो सारी चीजें समझ में आ गई। अब सर इर्रेशनल नंबर के बारे में भी थोड़ा बताइए ना। तो इर्रेशनल नंबर वाला डब्बा तो अलग पड़ा हुआ है अपन से। क्या मेरे सारे नेचुरल नंबर मेरे इर्रेशनल नंबर होते हैं? हो सकते हैं, लेकिन सारे इर्रेशनल मेरे क्या नहीं हो सकते? नेचुरल नहीं हो सकते। सर ना सारे नेचुरल इर्रेशनल होते हैं, ना सारे इर्रेशनल नेचुरल होते हैं। सर ये तो गलत बात है सर, सर समझ ही नहीं आ रहा। मैंने बोला समझो बात को, ये ना तो ये होते हैं, ये ना तो ये होते हैं, अलग पड़े हुए हैं ना भैया, ये डब्बा तो अलग पड़ा हुआ है, ठीक है, लेकिन मेरे सारे इर्रेशनल नंबर मेरे real number होते हैं, मेरे सारे इर्रेशनल नंबर मेरे real number होते हैं। मेरे सारे इर्रेशनल नंबर क्या रैशनल नंबर होते हैं? नहीं। मेरे सारे रैशनल नंबर क्या इर्रेशनल नंबर होते हैं? नहीं। इर्रेशनल वाला डब्बा अलग पड़ा हुआ है, जब भी अगर इनसे कंपैरिजन होगा तो हमेशा उसका आंसर फॉल्स ही आएगा, ठीक है ना। ये बात समझ गए बहुत अच्छे तरीके से, पक्का, ठीक है। अगर ये समझ गए तो मैं कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं, उनके आंसर मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
ठीक है, ये सारे क्वेश्चन है, ये चारों के आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि every irrational number is a natural number, every whole number is a real number, every real number is an irrational number, every irrational number is an real number. ठीक है, आप लोग फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ करके इसके आंसर मुझे दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगर ज्यादा टाइप नहीं हो जाए, टाइप नहीं हो पाए तो सिर्फ इतना लिखना, फर्स्ट का टी, सेकंड का एफ, थर्ड का एफ, फोर्थ का एफ, है ना, ऐसे करके। जरूरी नहीं है जो मैंने बोला वही है, टी एफ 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 नहीं है, मुझे नहीं मालूम है क्या है, है ना, मैंने पढ़े भी नहीं है, मैंने तो बस दिए, आप लोग देखना अच्छे से। ठीक है, तो ये वाले के आंसर्स आप लोग मुझे दोगे अच्छे से। ये पूरा समझ में आया, real number का सिस्टम समझ में आ गया सर। चलो अब जो बात आती है वो आती है ऑपरेशन के ऊपर। अब ऑपरेशन की एक एक बात को अपन बहुत गहराई से समझेंगे, एक एक बात को अपन बहुत गहराई से समझेंगे, ध्यान से समझना। पहला है अपने पास operation square root of A B is equals to square root of A और स्क्वायर रूट ऑफ बी। ध्यान से देना, पहला क्या बोल रहा है वो अपन से, square root of A B is equals to square root of A into square root of B. ध्यान से एक क्वेश्चन को अपन करते हुए चलेंगे और यहां पर अपन लोग बात को समझेंगे। जैसे कि मैं यहां पर आप लोगों को बोलूं स्क्वायर रूट ऑफ 14, है ना, तो आप लोग इसको कैसे लिखोगे? देखो मेरे हिसाब से तो ना ये चीज सही है। कैसे सही है मैं बताता हूं। स्क्वायर रूट ऑफ 14 का मतलब है टू सेवन जा फोर्टीन और सेवन वन जा सेवन। अब इसको मैं कुछ ऐसे लिख रहा हूं, square root of two into seven. अब square root of two into seven का मतलब है कि टू का स्क्वायर अलग ले लो, सेवन का स्क्वायर अलग ले लो, तो root two into root seven. अब ध्यान देना, जितनी वैल्यू आपकी इसकी आएगी ना, उतनी वैल्यू इसको और इसको मल्टीप्लाई करने पर आएगी। मतलब रूट ऑफ 14 की वैल्यू कुछ ना कुछ होगी और रूट टू की वैल्यू कुछ ना कुछ होगी और रूट सेवन की वैल्यू कुछ ना कुछ होगी। जब रूट सेवन की वैल्यू को रूट टू की वैल्यू के साथ अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें रूट फोर्टीन की वैल्यू मिल जाएगी पक्का, क्योंकि ये आइडेंटिटी, ये जो ऑपरेशन है बिल्कुल सही है, ये जो ऑपरेशन है ये बिल्कुल सही है, है ना। ध्यान रखना क्योंकि ऐसा होता है, ये अपन को करना पड़ेगा। ये एक एग्जाम्पल हो गया।
और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। अगर अपन लोग बात करें रूट ऑफ, जैसे बोल देते हैं अपन टेन, तो रूट ऑफ टेन का मतलब है root two into root five. Clear हो गया, ठीक है। तो मल्टीप्लाई में अगर होना कोई भी रूट टू मतलब टू और फाइव मल्टीप्लाई में हो तो आप लोग इसको ऐसे लिखना रूट टू रूट फाइव, ध्यान से समझ गए। अच्छा, अब इसका आंसर दो जरा, इसको क्या लिख सकते हैं सर? अगर अपन इसको ये लिख सकते हैं, मतलब सर इसको ये भी तो लिख सकते हैं। सर अगर इसको ये लिख सकते हैं, मतलब सर इसको ये भी तो लिख सकते हैं। अगर ये दोनों इससे कंपेयर करें तो इसको अपन ये लिख सकते हैं, तो उस हिसाब से इसको अपन क्या लिख सकते हैं? यहां पर क्या हो जाएगा कि रूट एक ही लगाओ और सेवन इंटू थ्री कर दो, मतलब ट्वेंटी वन। आ गई बात समझ में बहुत ही अच्छे तरीके से, पक्का पक्का, ठीक है। आगे देख लें, और देखना है क्या एग्जाम्पल? हाँ सर और देख लेते हैं। तो देखो रूट ऑफ मान लो मैंने लिख दिया ट्वेंटी फोर, ठीक है, तो रूट ऑफ ट्वेंटी फोर को अपन तोड़ सकते हैं और रूट ऑफ ट्वेंटी फोर को अपन तोड़ देंगे एट इंटू थ्री में, और फिर अपन लोग और भी बहुत सारी चीजें कर सकते हैं एट इंटू थ्री में। कोई एक ऐसा एग्जाम्पल लो जैसे कि अपन लोगों को ये वाले से ये वाला बनाना हो, है ना। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूं root two multiply by root nine, पर रूट नाइन नहीं ले सकते हो, वैसे ले तो सकते हो आप लोग पर अभी उस हिसाब से नहीं ले सकते हो, रूट फाइव ले लो। तो ये हो गया root of two into five मतलब रूट टेन, है ना। तो ये सारी चीजें भी हमें समझ में आ गई। अब आ जाओ दूसरी वाली आइडेंटिटी के बारे में बात करेंगे अपन लोग। तो ये वाली सर हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गई। अब सर इसके बारे में बात करें क्या? देखो अगर आप लोगों के पास स्क्वायर रूट हो, है ना, और एक, कोई भी एक नंबर फ्रैक्शन में हो, तो आप लोग न्यूमरेटर का अलग स्क्वायर रूट ले सकते हो, डिनोमिनेटर का अलग स्क्वायर रूट ले सकते हो। एग्जाम्पल यही लिख दूं क्या इसका? यही लिख दूं sir, square root of two by five का मतलब है root two upon root five, ठीक है। अब आप लोग मुझे बताओ थ्री अपॉन एट, तो थ्री अपॉन एट को अपन लोग कैसे लिख सकते हैं? सर रूट थ्री का अलग कर दीजिए और रूट एट का अलग कर दीजिए। मैंने बोला बहुत शानदार। अब एक बात समझाओ, Root three upon root seven, इसको मैं कैसे लिख सकता हूं? इन दोनों को अगर मुझे एक बनाना हो तो कैसे बना दूं? सर कुछ भी नहीं, दोनों के पास रूट है ना, तो sir square root three upon seven कर दो सर। क्या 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 कर दो? Square root of three upon seven. तो सेकंड भी हो गया सर, वो सेकंड के एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं। अब सर थर्ड वाला एक बार समझाओगे क्या? थर्ड वाला समझाओगे? मैंने बोला समझा दूंगा। अब ये और ये, ये कैसे होता है पहले तो ये देख लेते हैं। ये और ये, ये कैसे होता है वो देख लेते हैं पहले, है ना। Root of A plus root of B multiply by root of A minus root of B, है ना। अपन इसको देख रहे हैं कि ये क्या होगा, ध्यान से समझना। अब मैं क्या कर रहा हूं कि अब मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं, मल्टीप्लाई किसका किससे सर? इसका मल्टीप्लाई इससे, तो क्या होगा ध्यान देना, रूट ए और रूट ए, जब रूट ए और रूट ए मल्टीप्लाई होगा तो रूट ए इंटू ए हो जाएगा, है ना, root A into root A, तो ये हो जाएगा root A into root A. अब रूट ए और रूट ए को मैं क्या लिख सकता हूं? रूट ए का होल स्क्वायर, रूट ए का होल स्क्वायर लिख सकता हूं, ठीक है। ये हो गया रूट ए का स्क्वायर। फिर जब रूट ए मैं रूट बी के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का रूट ए, देखो रूट ए रूट बी के साथ जब मल्टीप्लाई करूंगा तो ये हो जाएगा रूट का ए बी हो जाएगा सर। ऐसे ही जब मैं रूट बी का रूट ए के साथ मल्टीप्लाई करूंगा, रूट बी का रूट ए के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो रूट ए बी या बी ए जो भी बोल दो। देखो टू का मल्टीप्लाई थ्री के साथ करोगे सिक्स, थ्री का मल्टीप्लाई टू के साथ करोगे सिक्स, बात एक ही है। तो इसका मल्टीप्लाई चाहे इसके साथ करो चाहे इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करो, आना वही है, प्लस में रूट ऑफ ए बी, ठीक है, plus minus minus root of B और रूट ऑफ बी क्या हो जाएगा, रूट ऑफ बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब ध्यान से समझना, रूट ऑफ ए और रूट ऑफ ए का मतलब होता है आपके पास रूट ऑफ ए स्क्वायर। और अगर नहीं समझ में आया तो ऐसे समझो, रूट ऑफ ए का अगर मेरे को होल स्क्वायर फाइंड करना है तो मैं तो पहले इसको छोड़ ही दे रहा हूं, मुझे नहीं आता करना। लेकिन हाँ, अगर मैं रूट टू का स्क्वायर फाइंड कर रहा हूं तो उसको ध्यान से समझो। रूट टू का स्क्वायर मतलब root two into root two. अपन ने अभी देखा अगर दोनों के पास रूट लगा हुआ है, दोनों मल्टीप्लाई में, तो दोनों को एक साथ मल्टीप्लाई करके रूट में लिख दो, मतलब कि root of two into two और root of two into two मतलब रूट ऑफ फोर, और रूट ऑफ फोर का मतलब है कि भैया अगर ये लोग पेयर में हैं तो इसका एक नंबर बाहर आ जाता है, मतलब root of four is two. अगर ये दोनों पेयर में है तो इसका एक नंबर बाहर आ जाएगा। अब इधर समझो, root of a into root of a मतलब क्या, रूट में ए इंटू ए। अब अगर ये पेयर में है तो इसका एक बाहर आ जाएगा और हो जाएगा अपने पास कितना, ए। ठीक है सर। सर बहुत सारी बातें बहुत अच्छे से समझ में आ रही हैं, आप हमें बहुत अच्छे से समझाते हो, लेकिन सर ये प्लस का ये माइनस के साथ कैसे कटा? भैया हम एक माइनस में है दूसरा प्लस में है, है ना, कट गया। ठीक है सर, रूट ऑफ ए का होल स्क्वायर सर आपने बताया ए हो जाता है, और सर ये हो जाएगा मेरे पास माइनस का बी, क्योंकि सर रूट ऑफ बी का होल स्क्वायर कितना होगा, देखो रूट में बी इंटू बी, क्योंकि ये पेयर में तो इसका एक नंबर बाहर आएगा। समझ गए बात को, कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास, तो इसलिए हम लोग इसको क्या लिखते हैं, ए माइनस बी। क्लियर हो गया? देखो ये देखो, समझ गए बात को पक्का अच्छे तरीके से? एक बार देख लो, एक बार नोट कर लो कि कैसे आया। यहां पर मैंने कंसेप्ट बताया कि इसका कंसेप्ट ऐसे आया, देख लो जल्दी से देखो, ठीक है ना। ये हो गया ए माइनस बी, हम लोगों ने देख लिया, और हम लोगों ने ये थर्ड वाली आइडेंटिटी भी बनाना सीख ली। अब अपन लोग ये फोर्थ वाली की बात कर लें क्या? चलो फोर्थ वाली की बात करते हैं। क्या बोलता है, a plus root b into a minus root b is equals to a square minus b. ठीक है सर, ये कर लेते हैं अपन लोग। फिर सर इसके और इसके एग्जाम्पल देख लिए। अभी सर इसको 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 बनाना सीख रहे हैं, बनाने के बाद सर फिर अपन लोग इनके ऊपर थोड़े बहुत क्वेश्चंस देख लेंगे। ठीक है सर, मैंने बोला कोई दिक्कत नहीं है, देख लेंगे। इसको बनाना सीखा है ना अभी, अब फोर्थ वाला बनाना सीखते हैं, यहीं पे सीखते हैं। ठीक है, अपने को यही बनाना है, बना के आते हैं। चलो अब यहां पर मैं पहले इस पार्ट को रब कर देता हूं, अपन लोग देखेंगे कि हमारा क्या आ रहा है।
जब सर ए को मैं ए से मल्टीप्लाई करूंगा तो सर आएगा मेरे पास ए का स्क्वायर। सर जब ए को मैं रूट बी के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आएगा माइनस में ए रूट बी, और सर फिर जब मैं रूट बी को ए के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो सर मेरे पास आएगा प्लस में ए रूट बी, और सर फिर जब मैं रूट बी को रूट बी के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो वो हो जाएगा माइनस में root B into root B, मतलब बी इंटू बी, है ना। ध्यान से समझना, बहुत ही ज्यादा आसान है, आज आपको आ जाएगा। ये हो गया ए स्क्वायर। अब ये पार्ट देखो, ये पार्ट देखो, माइनस में ए रूट बी प्लस में a root b cancel out हो गया, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या आ गया, ए स्क्वायर माइनस में, जब आपके पास रूट के अंदर एक पेयर में नंबर होगा तो उसका एक नंबर बाहर आता है, आता है सर। तो ये हो गया हमारे पास। देखा कितनी आसानी से हमने इसको क्या कर दिया, प्रूफ कर दिया। समझ गए बात को, है ना। अब अगर हमने इसको प्रूफ कर दिया है तो इसको हम ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, ठीक है, लिख सकते हैं सर। तो इसी तरीके से हमने इसको भी प्रूफ कर दिया। ये मतलब समझ में आया क्या? देखो नहीं आया तो फिर यहां समझो। रूट में अगर थ्री इंटू थ्री होता है तो हम लोग इसको क्या लिखते हैं, जैसे यहां पर मैंने डायरेक्टली इसको बी लिख दिया तो रूट में थ्री इंटू थ्री का मतलब है कि भैया एक पेयर में है तो एक नंबर बाहर आ जाएगा। और अगर हम लोग बात करें तो रूट ऑफ नाइन, और रूट ऑफ नाइन कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है। बात ही खत्म है यहाँ पे। समझ गए बात को, है ना। तो एक तरीके से हम लोगों ने इसको भी बनाना सीख लिया। अब सर इसको बनाना सीखें क्या हम, इसको बनाना सीखें एक बार, चलो इसको बनाना सीखते हैं सर। अब है हमारे पास root A plus root B root C plus root D, ये कितना होता है सर? तो मैंने बोला यहां पर अपने को क्या करना रहेगा, सिंपली मल्टीप्लाई करना रहेगा। मल्टीप्लाई करके करके देखते हैं। रूट ए का मल्टीप्लाई जब रूट सी के साथ होगा तो हो जाएगा हमारे पास root of A C. Root A का मल्टीप्लाई जब रूट डी के साथ होगा तो हो जाएगा हमारे पास root A D. Root B का मल्टीप्लाई जब रूट सी के साथ होगा तो हो जाएगा हमारे पास root B C. Root B का मल्टीप्लाई जब रूट डी के साथ होगा तो हो जाएगा रूट बी डी। सिंपल तो है, सिंपल तो है, क्या करना पड़ा, ज्यादा कुछ नहीं करना पड़ा, सीधा ही तो आंसर था इसका।
Root A C, root A D, root B C, root B D. Clear हो गया? क्लियर हो गया। ये हो गई सर फिफ्थ। अब सिक्स्थ वाली बनाना सीखे, मैंने बोला चलो बनाना सीखते हैं सिक्स्थ वाली, यही ले लेते हैं। क्या है? Root A plus root B का होल स्क्वायर, इसी को देखना है ना सर। आप तो मुझे इसको छोड़ दो, आप तो मुझे ये बताओ कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है? बोले सर होता है A square plus two A B plus B square, ये होता है। ठीक है, तो उसी हिसाब से हम लोग इसको बना रहे हैं। कैसे? हम लोग अभी ए को रूट ए मान रहे हैं, तो सर ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर है तो ए का स्क्वायर होगा। मैंने बोला होगा ए का स्क्वायर। बोले sir two, two A B, two A B होगा, तो two root A into root B plus sir root B का भी स्क्वायर होगा, रूट बी का भी स्क्वायर होगा। ठीक है सर, एल्जेब्रिक आइडेंटिटी का यूज किया मतलब, मैंने बोला हाँ। रूट ए का सर स्क्वायर जब होगा तो सर यहां पे थोड़ी बात को समझते हैं। रूट ए का स्क्वायर जब होगा मतलब सर रूट में ए इंटू ए, मतलब सर यहां पर क्या है कि एक पेयर में नंबर है और सेम नंबर है, तो सर इसका एक नंबर क्या होगा, बाहर आएगा। ठीक है, ये हो गया ए प्लस टू रूट में root A into root B root A B plus root B का स्क्वायर बी। क्लियर हो गया? यही आ रहा है क्या? यही आ रहा है? हाँ सर यही आ रहा है। तो सर ऐसे करके हमने ये वाले को भी देख लिया। एक बार जल्दी से पहले इसको ओवरव्यू कर लो, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, ले लिया। अब एक बार जल्दी से इसको ओवरव्यू कर लो, इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। फिर अपन लोग एक क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, बहुत ज्यादा आसान, ज्यादा मुश्किल नहीं, बहुत ही ज्यादा आसान क्वेश्चन करेंगे, घबराना मत, ठीक है, करें। चलो अब हम लोग एक एक करके पहले आइडेंटिटी को उठा लेते हैं। फर्स्ट पे देख लिया, सेकंड पे देख लिया, थर्ड पे देख ले, क्या थर्ड पे देख ले, चलो थर्ड पे देख लेते पहले। अगर आपके पास क्वेश्चन आया कि root three plus root five, और root three minus root five. तो आप लोग कैसे करोगे? एक क्वेश्चन तो ये है, है ना। पहले इसको कर लें क्या, पहले इसको कर लेते हैं। तो सर हम लोग ने अभी पढ़ा ना, हम लोगों ने अभी पढ़ा कि sir root of A plus root of B जब मल्टीप्लाई होता है root of A minus root of B के साथ, तो हमें क्या देता है, वो देता है सर ए माइनस बी। ठीक है, इसी का इस्तेमाल करके यहां पर रूट ऑफ ए क्या हो जाएगा, उस हिसाब से ए हो जाएगा हमारे पास थ्री और बी हो जाएगा हमारे पास फाइव। तो चलो इसी में पुट कर लेते हैं। तो root of three plus root of five, root of three minus root of five हमारे पास क्या होना चाहिए, हमारे पास होना चाहिए रूट ऑफ थ्री का होल स्क्वायर, है ना। चलो डायरेक्टली करते ना, थ्री माइनस फाइव, भैया root of A plus root of B into root of A minus root of B, जब मल्टीप्लाई हो रहा है तो ए माइनस बी हो रहा है। ऐसे ही जब ये पूरा सॉल्व होगा तो आपके पास थ्री माइनस फाइव हो जाएगा। अब थ्री माइनस फाइव कितना होता है, सिंपल आंसर, सिंपल है आंसर, है ना, माइनस टू। अब एक बात को समझो, ऐसे तो कर लिया, थोड़े बड़े मेथड से जाएं क्या, चलो थोड़े बड़े मेथड से चलते हैं। अब यहां पे देखना, या फिर एक काम करो, यहां पर बताता हूं सर, रूट थ्री और रूट थ्री, रूट थ्री और रूट थ्री जब, जब आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, रूट थ्री जब रूट फाइव से मल्टीप्लाई होगा, रूट थ्री जब रूट फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा माइनस में रूट थ्री इंटू फाइव मतलब फिफ्टीन। ठीक है सर, इसका इन दोनों के साथ तो हो गया, सर इसका इसके साथ करें क्या, मैंने बोला चलो करते हैं भाई। प्लस में क्या आएगा, root five into root three root fifteen. ठीक है sir, sir plus minus minus root five into root five, root five का होल स्क्वायर। अब बात को ध्यान से समझना, रूट थ्री का स्क्वायर मतलब कितना हो गया थ्री, सर रूट फिफ्टीन से रूट फिफ्टीन कट गया है ना, प्लस माइनस में था इसलिए माइनस, रूट फाइव का स्क्वायर कितना हो गया फाइव हो गया, ये हो गया अपने पास माइनस टू। उससे देख लो या इससे देख लो, आंसर तो एक ही है, लेकिन सीधा सिंपल आपके पास आइडेंटिटी लगाओ और खत्म हो जाएगा काम।
कौन ही इतना घेरे में जाएगा, कौन ही इतना घेरे में जाएगा, है ना। समझ गए हो बात को? तो मैंने दोनों ही तरीके से आपको बता दिया। आप लोगों को बस क्या याद रखने की जरूरत है, ये चीज याद रखने की जरूरत है, ये चीज याद रखने की जरूरत है, है ना। समझ गए? चलो आगे बढ़े और क्वेश्चंस करें, मजा आ रहा है क्या? ठीक है, तो इसके ऊपर हम लोगों ने क्या देख लिए, क्वेश्चन भी देख लिए ये वाली के ऊपर। अब इस वाली के ऊपर क्वेश्चन देख लें क्या, इस वाली के ऊपर क्वेश्चन देख लें, चलो देख लेते हैं। अब क्वेश्चन अगर हमारे पास आ गया three plus root three, three minus root three, अब कैसे करोगे सर इसको? मतलब sir a plus root b, a minus root b, sir अलग अलग नंबर ले लें क्या? अलग अलग ले लेते हैं भाई। यहां पर अगर आप लोग बोलो तो यहां पर अपन लोग अलग अलग ले लेते हैं, तो यहां पर अगर अलग अलग ले लिया तो यहां पर फाइव ले लो, थ्री भी ले सकते हो, फाइव भी ले सकते हो। मैंने यहां पर अलग अलग कर दिया ताकि आप लोगों को अभी थोड़ी देर के लिए कंफ्यूजन ना हो, है ना। ठीक है सर, किसको देखना चाह रहे हैं अपन लोग? अपन लोग देखना चाह रहे हैं ए प्लस रूट बी और ए माइनस रूट बी को। Sir a plus root b और ए माइनस रूट बी क्या होता है? मैंने बोला a a square minus b होता है, ए स्क्वायर माइनस बी होता है। तो उस हिसाब से अगर हम लोग विदाउट यूजिंग दिस, अभी हम लोग विदाउट यूजिंग दिस कर रहे हैं ना, अभी हम लोग इसको यूज ही नहीं कर रहे, अभी हम लोग इसको यूज ही नहीं कर रहे, नहीं कर रहे हम यूज। अगर हम लोग डायरेक्टली करें तो चलो डायरेक्टली करके देखते हैं। अब जब मैंने डायरेक्टली किया तो थ्री थ्री जा हो गया मेरे पास कितना, नाइन माइनस थ्री का जब मैंने रूट फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया तो हो गया माइनस में थ्री रूट फाइव। ठीक है, अब मैंने जब इसको लिया रूट फाइव को थ्री के साथ तो ये हो गया प्लस में थ्री रूट फाइव, और जब मैंने प्लस माइनस माइनस किया तो रूट फाइव और रूट फाइव मेरे पास कितना हो गया, root of five into five, जिसका मतलब रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव है, और रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव फाइव ही आना है, है ना। ठीक है सर, तो ये देखो ये हो गया नाइन, सर इससे ये कट गया तो मैंने बोला ठीक है माइनस ये कितना हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास फाइव, तो नाइन में से फाइव जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास, फोर आ जाएगा। ये तो तब हुआ जब हम लोगों ने डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके किया। अब जब हम लोग इसको यूज करेंगे तो क्या होगा, आ जाओ इधर ही फिर से इसको ले लेता हूं, three plus root five, three minus root five. अब हम लोग इसको यूज कर रहे हैं, है ना। चंदा मामा कहां से आ गई है, चंदा मामा को हटा देता है। ए है थ्री, बी है फाइव, ए है थ्री, बी है फाइव, होना चाहिए ए स्क्वायर माइनस बी। तो यहां पर हम लोग इसी को एक बार फिर से लिख देते हैं और हम लोग फिर इसी के साथ साथ आइडेंटिटी लगा देंगे। देखना बिल्कुल ध्यान से देखो आप लोग, ए दिख रहा है थ्री, बी दिख रहा है फाइव, ए दिख रहा है थ्री, बी दिख रहा है फाइव, तो उस हिसाब से क्या होना चाहिए, ए का स्क्वायर, ए तो थ्री है मतलब थ्री का स्क्वायर माइनस बी कितना है, बी है फाइव, थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन और नाइन माइनस फाइव मतलब कितना, फोर, फोर फोर। ज्यादा सिंपल किससे पड़ा सर, इससे नहीं पड़ा सर, इससे नहीं पड़ा सर, इससे पड़ा। इससे क्यों पड़ा, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही इसको पढ़ा, और अगर आपने इसको पढ़ा, इसको पढ़ा तो वो हो गया, है ना। समझ गए क्या बात को? एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। स्क्रीनशॉट लेने के बाद एक काम करना, आप लोगों को एक क्वेश्चन देता हूं, आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में उसका आंसर बताना। डायरेक्टली भी कर सकते हो यार, ऐसी बात नहीं है कि सर डायरेक्टली मना कर रहे हैं, नहीं कर सकते हो, लेकिन अगर अपने को पूरी सुविधा मिल रही है, आइडेंटिटी पूरी वो दे रहा है, तो फिर अपन लोग क्यों नहीं यूज कर रहे। इस क्वेश्चन का आंसर मेरे को आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर देना, ठीक है। चलो एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया क्या? क्यों ना अपन लोग कमेंट सेक्शन की एक छोटी सी वो बना ले। कमेंट सेक्शन मतलब अब से बोल देंगे अपन सीएस, ठीक है, है ना। कमेंट सेक्शन क्लियर है? चलो दे दोगे इसका आंसर? दे देंगे सर। सर आगे बढ़िए, इसको हमने देख लिया, अब इसको देखें क्या? चलो इसको देखते हैं फिफ्थ वाले को। अब मान लीजिए अगर हमारे पास नंबर है कौन से, अब है अगर मेरे पास root two plus root three और अगर इसका मल्टीप्लाई करना है मेरे को root five plus root seven के साथ, तो क्या होगा? तो क्या होगा आप लोग सोचो, सोचो जरा, सोच के और मुझे जल्दी से बताओ क्या होगा, कौन सा वाला लगेगा।
क्या होगा और कौन सा वाला लगेगा? लग जाएगा क्या? लग जाएगा? हाँ सर लग जाएगा। कौन सा वाला लगेगा? देखो sir, sir root of A plus root of B का जब मल्टीप्लाई होगा root of C plus root of D के साथ, तो सर वो अपने को क्या देता है? Root of A B root of B C, है ना, यही वाला है, A C A D B C B D, A C A D B C B D. तो उस हिसाब से जब हम लोग इस वाले क्वेश्चन की बात करेंगे, है ना, जब हम लोग इस वाले क्वेश्चन की बात करेंगे तो डायरेक्टली हम लोग इसका आंसर दे पाएंगे। देखो कैसे, ए कितना है टू, बी कितना है थ्री, सी कितना है फाइव, डी कितना है सेवन। तो होना चाहिए root of A C, A है टू और सी है फाइव, फाइव टू ज़ा ten plus root of A D, A कितना है टू, डी कितना है सेवन, सेवन टू ज़ा fourteen plus B C, B C three five, five three ज़ा fifteen, root of B D three seven twenty one. छोड़ दो, ये आंसर हो गया इसका, ये इसका आंसर हो गया, है ना। आइडेंटिटी समझ में आ गए? आइडेंटिटी समझ में आ गई क्या? पक्का? आगे बढ़ सकते हैं क्या? बढ़ सकते हैं। तो अब आप लोग मुझे एक क्वेश्चन का आंसर देंगे। क्वेश्चन आप लोगों को दे रहा हूं, root five, root seven, root eleven, root thirteen, ठीक है। इसका आंसर मुझे कहां पे दोगे आप लोग? सी एस कमेंट सेक्शन में। ध्यान से जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया तो हम लोग फिर आगे एक और आइडेंटिटी जो बची है उसके बारे में बात कर लेंगे। हो गया पक्का? ठीक है, इसके बारे में बात हो गई सर। अब इसके बारे में बात कर ले क्या? मैंने बोला इसके बारे में बात कर लेते हैं। कौन सी वाली है? बोले सर नहीं लग रही है। मैंने बोला इतनी भी नहीं नहीं है।
इतनी भी नहीं नहीं है वो। Root of five plus root of seven का होल स्क्वायर अगर अपने को कभी फाइंड करना होगा तो कैसे करेंगे? तो हम लोग सीधा क्या लगाएंगे, identity, root of A plus root of B का होल स्क्वायर। अब root of A plus root of B का होल स्क्वायर क्या होता है, रूट ऑफ ए का होल स्क्वायर है ना, और रूट ऑफ बी का whole square plus two root of A root of B. पर हम लोग इसको प्रूफ क्यों कर रहे हैं, हम लोग इसको डायरेक्टली क्यों नहीं लिख रहे, हम लोग इसको डायरेक्टली लिख सकते हैं ना। अब हम लोग बार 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 प्रूफ थोड़ी ना करेंगे, हम लोग इसको ही डायरेक्टली लिख सकते हैं, A plus two root of A B plus B, A plus two root of A B plus B. Clear है? चलो अब हम लोग फाइंड कर रहे हैं किसकी वैल्यू, अब हम लोग फाइंड कर रहे हैं इसकी value, root five plus root seven का होल स्क्वायर। ध्यान से समझना, ए फाइव हो गया, बी सेवन हो गया, तो उस हिसाब से ए फाइव हो गया plus two root of five multiply by seven plus seven. Sir five और सेवन कितना हो गया, twelve plus two root of thirty five. Clear हो गया। इसको और भी फर्दर सॉल्व आप ऐसे कर सकते हो कि इसमें से टू आ गया बाहर, अंदर बचा six plus root thirty five. Simple है, पक्का। एक बार जल्दी से देख लो, एक बार जल्दी से देख लो। इसको हम लोगों ने फर्दर सॉल्व किया है, बस याद किसको करना है सर, याद इसको करना है। और इससे क्या आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा सर। ठीक है, समझ में आ गई बात। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। तो एक क्वेश्चन होमवर्क में डालता हूं आप लोगों के, होमवर्क में डालता हूं, करके दिखाना मेरे को। चलो एक क्वेश्चन होमवर्क में है, कौन सा sir? Sir root of eleven plus root of thirteen का होल स्क्वायर। इसका आंसर आप लोग मुझे कहां पर दोगे? कमेंट सेक्शन में दोगे। इसका आंसर आप लोग मुझे कहां दोगे? कमेंट सेक्शन में दोगे। ठीक है, दे दोगे पक्का? पक्का ना, वादा कर रहे हो ना, है ना? ठीक है, ये हो गया है ना। चलो चलो सर, ये पूरा हम लोगों ने सिस्टम देख लिया। operation on real number मतलब सर अपने को डायरेक्टली क्या लगाना पड़ेगा, आइडेंटिटी लगाना पड़ेगा। और सर अगर हम लोगों को ये सब याद नहीं रहा तो हम लोग डायरेक्टली भी कर देंगे, हम लोग डायरेक्टली भी कर देंगे। मैंने बोला ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कर देना। चलो इतना सब कुछ समझ में आ गया।
तो बच्चों आज के इस लेक्चर में इतना ही। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि Magnet Brains आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा है, करता रहेगा 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन, वो भी बिना कुछ आप लोगों से लिए। बस अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है ना तो आप लोग लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दिया करो भैया, और Magnet Brains को कुछ भी नहीं चाहिए। अगर हम लोग बात करें हमारे कुछ टॉप कोर्सेज की जो कि इंग्लिश और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, जो कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश भी यहाँ पर देखा जाता है। बच्चों जैसा कि मैंने आपको बताया, वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ही है अपने को। और अगर आप लोग हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। और अगर आप लोगों को हमारे ई बुक्स या E-Notes अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। आज के इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह पढ़ाई करते रहें। Bye bye.